Hello everyone, TVL coaching के मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में इस वीडियो में हम CLASS-12th, जी हाँ फ्रेंड्स, CLASS-12th CHAPTER-2 जिसका नाम है पुस्पी पदपो में लैंगिक जनन, इस पाठ का यह तीसरा वीडियो है। तो इस तीसरे वीडियो में हमको बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक परागण के बारे में चर्चा करना है। ऐसे तो ये परागण नामक टॉपिक बहुत लंबा है, लेकिन इसको आप बारीकी से देखिएगा, समझिएगा तो बहुत ही आसान है, बहुत ही पढ़ने में मज़ा आएगा। तो हम शुरू करते हैं, परागण क्या है। परागण क्या है तो ध्यान से सुनिए। परागण को परागकोश से निकलकर वर्तिकाग्र तक पहुंचने की क्रिया को ही परागण कहते हैं। फूल के पुमंग की सबसे ऊपरी सतह पर दो पालियां होती है कुछ इस तरह, और जब ये फटता है तो परागकण निकलता है, और परागकण जब जायांग के सबसे ऊपरी छोर यानी वर्तिकाग्र पर जाता है तो ही परागण होता है। ठीक है, परागकण को परागकोश से निकलकर वर्तिकाग्र तक पहुंचने की क्रिया को ही परागण कहते हैं। इस चित्र में आप देख सकते हैं, इसे फूल के बीचों बीच में इस तरह तंतु होती है और इसमें कुछ इस तरह और ये इस तरह होता है, यही परागकोश है। आज जब ये फटता है तो ही परागकण निकलता है। आज जब ये परागकण फूल के वर्तिकाग्र पर जाकर गिरेगा तो ही क्या होगा, पोलिनेशन होगा, परागण होगा। तो परागण के बाद अंडाशय फल का निर्माण करता है और पुंकेसर और दलपुंज सूखकर गिर जाता है। किसी फूल को आप ध्यान से देखिएगा तो उस फूल का परागकण जब वर्तिकाग्र पर जाएगा तो क्या होगा, परागण होगा, पोलिनेशन होगा। और जब पोलिनेशन हो जाएगा तो फल परिपक्व होकर के, सॉरी, अंडाशय परिपक्व होकर के फल में परिवर्तित होने लगेगा। और इस तरह क्या होगा, फूल का पुंकेसर और फूल का दलपुंज और बाह्य दलपुंज क्या होगा, सब सूख के झरने लगेगा। इस तरह फूल से फल का निर्माण होगा, फूल के अंडाशय से फल का निर्माण होगा। यदि आप भिंडी को ध्यान से देखिएगा तो लगता है ना, जब भिंडी कुछ इतना बड़ा हो जाता है तो लगता है कि टोपी पहना हुआ है, लगता है कि भिंडिया जो है ना टोपी पहना हुआ है। वो टोपी नहीं है, वो भिंडी का फूल है। सबसे पहले वो फूल था, जब फूल में परागण नामक प्रक्रिया हुई, वर्तिकाग्र के ऊपर जब परागण आया तो पोलिनेशन नामक जो प्रक्रिया हुई तो फूल क्या हुआ, धीरे धीरे फूल की, की पंखुड़ियाँ मुरझाने लगी और फूल के अंडाशय से क्या होगा, फल का निर्माण होने लगा। इस तरह भिंडी बड़ा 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 होने लगा। जब इतना बड़ा भिंडी को आप देखिएगा तो उसके ऊपर लगेगा ना कि भिंडी टोपी पहने हुए है, वो फूल का ही भाग है जो सूख गया है। जब भिंडी बहुत बड़ा हो जाता है तो अपने से गिर जाता है। ठीक है, तो याद रखना है, जब परागण की प्रक्रिया संपन्न होती है तो फूल का पुंकेसर और दलपुंज और बाह्य दलपुंज क्या हो जाता है, सूख के झड़ जाता है, गिर जाता है, अंडाशय फल में परिवर्तित होता है। और जब फल पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है तो फल के अंदर क्या होता है, बीजांड होता है, और वह बीजांड जो होता है बीज में परिवर्तित होता है। ठीक है, तो इस तरह भिंडी में, टमाटर में, बैगन में क्या होता है, परागण होता है। अब हम पढ़ेंगे परागण के प्रकार, पोलिनेशन के प्रकार। परागण को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है। परागण को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा गया है, दो भागों में बांटा गया है। पहला का नाम है स्वपरागण और दूसरा का नाम है परपरागण। स्वपरागण का मतलब होता है सेल्फ पोलिनेशन और परपरागण का मतलब होता है क्रॉस पोलिनेशन। अब हम दोनों के बारे में बारी-बारी से अध्ययन करेंगे। पहला पॉइंट है हमारा स्वपरागण क्या है, सेल्फ पोलिनेशन क्या है। ध्यान से सुनिए। किसी फूल, किसी फूल का परागकण यदि उसी फूल के वर्तिकाग्र पर गिरता है तो इसे ही हम सेल्फ पोलिनेशन कहेंगे। आप चित्र को ध्यान से देखिए, अड़हुल का फूल को आप ध्यान से देखिएगा तो कुछ अड़हुल का फूल का ये पंखुड़ी हो गई और ये क्या हो गया, ये तंतु हो गया, और यहाँ पे एक ठुंडू का समान रचना होती है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं वर्तिकाग्र। और यहाँ, यहाँ पीला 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 पाउडर के रूप में कुछ होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, परागकण बोलते हैं। क्या बोलते हैं, परागकण। और यही परागकण, यही पाउडर जब ये ऊपरी छोर पर आता है तब जा कर के परागण की प्रक्रिया होती है। उसके बाद यहाँ पे अंडाशय परिपक्व होने लगता है और ये सब मुरझा मुरझा के गिरने लगता है, मुरझा मुरझा के गिरने लगता है और ये परिपक्व होता है, फल में परिवर्तित होता है। और इस तरह इसके अंदर जो होता है बीजांड, और बीजांड जो होता है बीज में परिवर्तित होता है। तो आपने देखा इस चित्र के सहायता से कि किस तरह पोलिनेशन होता है। स्वपरागण का डेफिनेशन फिर से देखिए, किसी फूल का परागकण यदि उसी फूल के वर्तिकाग्र पर यदि जाता है तो उसे ही हम स्वपरागण कहते हैं। देखिए स्व का मतलब होता है अपना, पर का मतलब होता है पराया। क्वेश्चन में ही आंसर है। स्वपरागण का मतलब अपना, अपने से ही होगा। पर परागण का मतलब दूसरे फूल की सहायता ली जाएगी। ठीक है, स्व मतलब होता है अपना, पर मतलब होता है पराया। याद रखिएगा, जब स्वपरागण पूछेगा तो समझिएगा कि उसी फूल का परागण होगा और उसी फूल का वर्तिकाग्र होगा। और यदि पर परागण पूछेगा तो क्या समझिएगा, उस, उस किसी एक फूल का परागण होगा और किसी दूसरे फूल का वर्तिकाग्र होगा। जैसे पर परागण में होता क्या है? पर परागण में एजेंट के द्वारा परागण होता है। यदि एजेंट कुछ भी हो सकता है, एजेंट मतलब बाह्यकर्ता, एजेंट कोई भी हो सकता है, हवा भी हो सकता है, पानी भी हो सकता है, मनुष्य भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए हम मकई के खेत में गए मक्का का बाल तोड़ने के लिए, हम जब मकई के खेत में घुसेंगे तो धनहरा के ऊपर बहुत सारा परागकण सटा हुआ है पीला पीला पाउडर के रूप में। हमारे शरीर पर जब गिरेगा तो हमारे शरीर में जलन होने लगेगी, खुजली होने लगेगी, दिक्कत होगा। तो हम क्या करेंगे, मकई के डांट को अपने हाथ से इस तरह और इस तरह हटा करके तब आगे बढ़ेंगे, तब आगे बढ़ेंगे। जब हम मकई के डांट को हटाएंगे कुछ इस तरह, तो यहाँ जो मक्का का जो पेड़ है, वो जो पेड़ है मक्का का, और यहाँ पे एक पेड़ है, इस तरह हम नवाएंगे तो ये मकवा का पेड़वा है, मकवा के पेड़वा से आके सट जाएगा। इस तरह इसमें का जो परागन है, परागकण है, पाउडर जो है वो उड़ करके इस पर पड़ गया, तो हो गया पर परागण हो गया, पर परागण हो गया। या यदि किसी फूल पर मधुमक्खी बैठी हुई है, मकरंद चूसने के लिए मधुमक्खी बैठी हुई है, जब वो मकरंद चूस के उठी, जब फिर उड़ने लगी तो उसके पंख में और या पैर में क्या हुआ, स, आ, कुछ परागकण सट गया। और जब वो मधुमक्खी उस फूल पर से उड़ करके दूसरे फूल पर जाकर बैठी तो उस फूल का परागकण सटा हुआ जो है वो इस फूल के वर्तिकाग्र से सट गया, तो पर परागण हो गया, पर परागण हो गया। या फिर आ, कोई पक्षी है, वो सेमल का फूल खा रहा है तो उसके चोच में जो है ना परागकण लग गया, फिर दूसरे पौधा का सेमल का पौधा का फूल का परागकण खाने गया तो परागकण वर्तिकाग्र से सट गया, इस तरह परागण हो गया। तो परागण बहुत तरह तरह से होता है। तो देखिए ध्यान से सुनिए, दो नाम देखने में एक ही जैसा लगता है, एगो परागकण और एगो परागण। तो परागकण का मतलब पाउडर समान रचना और परागण का मतलब पोलिनेशन प्रक्रिया, ठीक है। परागकण को हम लघु बीजाणु कहते हैं और परागण जो है पोलिनेशन है, यह एक, एक तरह से देखा जाए तो यह एक जनन की प्रक्रिया ही है, ठीक है। तो स्वपरागण का डिफिनेशन हमने पढ़ा, किसी फूल का परागण यदि उसी फूल के वर्तिकाग्र पर गिरता है तो उसे हम स्वपरागण कहते हैं। और अधिकांश द्विलिंगी मतलब उभयलिंगी फूलों में ही स्वपरागण होता है। स्वपरागण अधिकांश किस पौधों में होता है? तो द्विलिंगी या उभयलिंगी पौधों में होता है। और द्विलिंगी या उभयलिंगी पौधा हम किसको कहते हैं? तो वैसा पौधा जिसमें नर तथा मादा दोनों युग्मक हो उसे हम द्विलिंगी या उभयलिंगी पौधा कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे स्वपरागण के भी दो प्रकार हैं। अब हम पढ़ेंगे सेल्फ पोलिनेशन का प्रकार। तो हम हमने क्या देखा, स्वपरागण के भी दो प्रकार हैं। पहला है स्वक युग्मन स्वपरागण और दूसरा है सजात पुष्पी स्वपरागण। अब दोनों के बारे में हम बारी बारी से देखते हैं। पहला पॉइंट है हमारा, ध्यान से देखिए, पहला पॉइंट है स्वक युग्मन स्वपरागण। ध्यान से सुनिए, द्विलिंगी फूलों में उसी फूल का परागकण यदि उसी फूल के वर्तिकाग्र पर गिरता है तो इसे ही स्वक युग्मन स्वपरागण कहते हैं। और इस परागण को भी कई भागों में बांटा गया है। स्वक युग्मन परागण में हमने क्या पढ़ा कि द्विलिंगी या उभयलिंगी फूलों के वर्तिकाग्र पर यदि उसी फूल का परागण गिरता है तो इसे ही हम क्या बोलेंगे, स्वक युग्मन स्वपरागण बोलेंगे। और स्वक युग्मन स्वपरागण का भी कई प्रकार है, यानी स्वपरागण जो होता है ना अधिकांश द्विलिंगी पौधा में होता है। अब अपवाद के रूप में एक आध दो एक लिंगी पौधा भी हो सकता है। तो यदि द्विलिंगी पौधा में होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, स्वक युग्मन स्वपरागण, ठीक है। और इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा, अंत तक देखिएगा। और ये जितना भी हम लिखवाए हैं बहुत ही, यह एक तरह का देखा जाए ना तो यह एक रसमलाई है, मतलब शॉर्ट में संक्षिप्त में पूरा निचोड़ है, एकदम आसान भाषा में लिखवाया गया है। हम थोड़ा सा बैक हो जा रहे हैं, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और लिख लीजिएगा कॉपी में यदि आप बेहतर तैयारी करना चाहते हैं। आपका नब्बे प्लस मार्क्स आएगा BIOLOGY में यदि हम जैसे बता रहे हैं उसे आप पढ़िएगा तो। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्त, दोस्तों में शेयर कीजिए, ताकि जितना अधिक हमारा सब्सक्राइबर बढ़ेगा, जितने अधिक हमारे वीडियो पे व्यू होंगे, हम उतना ही अधिक मेहनत करेंगे और अधिक से अधिक वीडियो आप लोगों के लिए लाएंगे। वीडियो पर अधिक व्यू आता है, अधिक लाइक आता है, चैनल अधिक सब्सक्राइब होता है तो थोड़ा अपने आप को व्यक्ति मोटिवेट महसूस करता है और आवश्यकता से अधिक मेहनत करता है। इस तरह मज़ा नहीं आता है वीडियो बनाने में, बहुत मेहनत करना पड़ता है वीडियो बनाने में। आप लोग हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, ठीक है। तो आगे देखते हैं, आगे हम, हमने पढ़ा कि स-, इस परागण को भी कई भागों में बांटा गया है। स्व युग्मन स्वपरागण को भी कई भागों में बांटा गया है। पहला भाग का नाम है समकाल पक्वता परागण, दूसरा का नाम है कलिका परागण और तीसरा का नाम है कलाई, कलाई सटोगेमी परागण, ठीक है, कलाइस्टोगेमी परागण, कलाइस्टोगेमी परागण। देखिए ध्यान सुनिए, समकाल पक्वता का मतलब क्या होता है? सम का मतलब एक समान और काल का मतलब समय और पक्वता का मतलब पकना, मतलब एक ही टाइम पर जो परागण होगा उसी को हम बोलेंगे समकाल पक्वता। पहला का डिफरेंस पढ़ते हैं, समकाल पक्वता क्या है। समकाल पक्वता क्या है, आप ध्यान से सुनिए।
यदि किसी फूल का परागकण तथा वर्तिकाग्र एक ही समय पर तैयार हो तो इसे ही समकाल पक्वता कहते हैं। हमने क्या बताया, क्वेश्चन में ही आंसर है, आप ध्यान से सुनिएगा। तो समकाल पक्वता, सम मतलब एक समान, काल का मतलब समय, पक्वता का मतलब पूर्ण रूप से तैयार होना। यदि यदि किसी फूल में परागकण तथा वर्तिकाग्र, यदि किसी फूल में परागकण तथा वर्तिकाग्र एक ही टाइम पर तैयार होते हैं, परिपक्व होते हैं, तो इसे ही हम क्या बोलेंगे, इसे ही हम समकाल पक्वता परागण बोलेंगे। ठीक है, जैसे सदाबहार जो वृक्ष होते हैं उनमें भी समकाल पक्वता परागण होता है। गुलाबास जो नामक पौधा है उसमें भी समकाल पक्वता नामक ही परागण होता है। और सदाबहार वृक्ष क्या होते हैं, तो वैसे वृक्ष जो प्रत्येक मौसम में हमेशा हरे भरे रहते हैं उसे हम सदाबहार वृक्ष कहते हैं। जैसे चीड़ जो है, चीड़ नामक एक पेड़ है, ये भी सदाबहार वृक्ष है और इसकी छाल से टेक्सोल नामक दवा निकाली जाती है जो कि कैंसर के रोकथाम में काफ़ी सहायक है। सदाबहार वृक्ष का मतलब ना पतझड़ ऋतु में भी वो उसका पत्ती हरा भरा होगा, ठीक है, वो हमेशा लाइफ टाइम हमेशा पत्ती हरा भरा होगा। एक आध गो पत्ती सूखबो करेगा तो सूखते जाएगा, गिरते जाएगा, फिर नया नया पत्ती आता रह जाएगा। पतझड़ ऋतु में कुछ पौधों में क्या होता है, पूरा पत्ता झड़ जाता है तो फिर नया पत्ता का पचकी देता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है, पत्ता गिरते रहेगा, पचकी देते रहेगा, तब साथ में होगा, सब पत्ता एक बार ना झड़ेगा, ठीक है। इस तरह हम स्वक युग्मन स्वपरागण का दूसरा पॉइंट पढ़ते हैं, कलिका परागण। कलिका परागण में क्या पढ़ना है, ध्यान से सुनिए। तो इस, इसमें, इस प्रक्रिया में फूल के खिलने से पहले यानी कली में ही परागण हो जाता है। कलिका परागण में हमको क्या पढ़ना है, देखिए जब कलिका परागण में क्या होता है, फूल पूर्ण रूप से खिला नहीं है, फूल अभी कली के रूप में ही है, कली के रूप में ही फूल है, फिर भी क्या होता है उसमें अंदर ही अंदर परागकण और वर्तिका दोनों सट जाता है, और जब सट जाएगा तो परागण होना ही होना है। तो याद रखिएगा कलिका परागण में क्या होता है, तो बिना फूल खिले ही कली में ही परागण हो जाता है, इसे को ही हम क्या बोलेंगे, कलिका परागण। इसको हम इस तरह डिफिनेशन के तौर पर दे सकते हैं, किसी फूल के कली में ही परागकण का वर्तिकाग्र पर जाना ही कलिका परागण कहलाता है। जैसे मैं अलसी, धान, टमाटर, तंबाकू और गेहूं, जितना भी हम पौधा का नाम लिए हैं, इन पौधों में क्या होता है, इन पौधों में कलिका परागण होता है। क्या होता है, कलिका परागण, क्योंकि इन पौधों में फूल खिलने से पहले ही कली में ही क्या हो जाता है, परागण हो जाता है, ठीक है।
तो आपको याद रखना पड़ेगा, पूछ देगा कि धान में कौन सा परागण होता है, तो स्वपरागण होगा। और स्वपरागण का कौन सा परागण होगा? स्वपरागण का भी का भी तो प्रकार है। तो स्वपरागण का कौन सा प्रकार होगा? स्वपरागण का जो प्रकार होगा उसका नाम है कलिका परागण, ठीक है। और पूछेगा कलिका परागण ही क्यों होता है? क्योंकि इसमें फूल खिलने से पहले ही यानी कली में ही परागण हो जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट है तीसरा, जिसका नाम है क्लाइस्टोगेमी। क्या नाम है? क्लाइस्टोगेमी परागण। इसको ध्यान से आप देखिए, इसमें हमको पढ़ना है। इसमें मौजूद फूल कभी खिलते नहीं हैं, मतलब बिना खिले फूल में ही स्वपरागण हो जाता है। इसे मूंगफली, जिसको हम बादाम भी कहते हैं, और खट्टी बूटी जो होता है, इसमें क्लाइस्टोगेमी परागण होता है, यानी फूल खिलने से पहले ही, कली में नहीं, बिना फूल खिले ही सब परागण हो जाता है। खट्टी बूटी का मतलब हो गछौंदिया में ना होता है, खट्टा मीठा लगता है, जिसको हम ममता भी कहते हैं, कुछ इस तरह पता होता है उसका। और उसमें उसमें ना भाला खानी हते हते बीज टाइप के होता है, छूते हैं तो भर भर उड़ता है, उसमें से बहुत बहुत छोटा छोटा दाना निकलता है। ये अधिकांश गछौंदी में होता है। तो याद रखना है, मूंगफली और खट्टी बूटी में क्या होता है, तो क्लाइस्टोगेमी परागण होता है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं बी नंबर। हमने यहाँ क्या पढ़ा था कि स्वपरागण जो है, स्वपरागण का दो गो प्रकार है, स्वक युग्मन स्वपरागण और सजात पुष्पी स्वपरागण। जैसा ही हमने स्वक युग्मन स्वपरागण पढ़ा तो हमने क्या पढ़ा कि इसका भी तीन गो प्रकार है, क्या क्या, तो समकल्पकता परागण, कलिका परागण और क्लाइस्टोगेमी परागण। इस तरह हमने इन तीनों को ख़त्म किया। और हम अब स्वपरागण का दूसरा प्रकार जिसका नाम है सजात पुष्पी परागण, अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे। सजात पुष्पी का मतलब क्या होता है? एक समान फूल। हमने मैथ में ही पढ़ा है, सजातीय का मतलब एक समान और विजातीय का मतलब अलग अलग। सजात पुष्पी का मतलब क्या होता है? एक समान फूल, ठीक है। आप ध्यान से देखिएगा तो क्वेश्चन में ही आंसर है, आपको ध्यान से देखना पड़ेगा, ठीक है। देखिए सजात पुष्पी परागण क्या है, तो किसी पौधा में मौजूद अधिक फूलों में एक का परागकण दूसरे के वर्तिकाग्र तक जाता है, तो इसे ही हम सजात पुष्पी परागण कहते हैं। आप पता है किसमें होता है जी? कोई पौधा है, उसमें आवश्यकता से अधिक फूल फूले हैं, आवश्यकता से अधिक फूल खिले हैं। कोई पौधा ऐसा होता है इसमें दस पंद्रह को बीस को पच्चीस को फूल खिलता है, तो उसी फूल में क्या होता है, एक फूल का परागकण है और दूसरे फूल का वर्तिकाग्र है। जब दोनों मिलेगा तो क्या होगा, क्या होगा, सजात पुष्पी परागण होगा। और मिलेगा कैसे, तो जैसे मान लीजिए फूले फूल है, दोनों हवा का झोंका आया और दोनों फूल वह में सट गया, तो इसका परागण उड़ कर इसका वर्तिकाग्र पा गया, तो इस तरह परागण हो गया।
इसी को हम क्या बोलेंगे? सजात पुष्पी परागण। अब देखिए टू मार्क्स में क्वेश्चन आता है कि स्वपरागण का लाभ बताइए या स्वपरागण का हानि बताइए। स्वपरागण का फायदा भी है और स्वपरागण का घाटा भी है, हम दोनों को बारी बारी से देखेंगे। स्वपरागण से लाभ और हानियाँ, तो हम पहले लाभ देखेंगे। तो स्वपरागण का लाभ क्या है? पहला लाभ में हम लिखे हैं, इनको परागण के लिए दूसरे पौधों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता है, क्योंकि खुद ही का परागण है और खुद ही का वर्तिकाग्र है, दोनों मिलेगा तो स्वपरागण होगा, तो इसमें दूसरे पर निर्भर कहाँ रहना है, तो आत्मनिर्भर है। स्वपरागण जो होता है आत्मनिर्भर पौधों में होता है, ठीक है, इसमें कोई फूल दूसरे फूल पर निर्भर नहीं होता है। दूसरा लाभ है, इससे एक समान प्रजाति ही उत्पन्न होती है। अब बताइए, उसी फूल का परागण है और उसी फूल का वर्तिकाग्र है, तो उसी फूल के प्रजाति का है ना कहीं ना नए पौधा का निर्माण होगा। जैसे मान लीजिए उस वही फूल है और वही फूल का परागण है, वही फूल का वर्तिकाग्र है और वही मिला, तो वहाँ पे जो बीजांड बनेगा, बीज जो बनेगा उसी प्रजाति का बनेगा, और जब हम बीज को बोएंगे तो उसी प्रजाति का नया पौधा बनेगा। इस तरह स्वपरागण से हम नई प्रजातियां विकसित नहीं कर सकते हैं। जो प्रजाति है वही प्रजाति हमेशा घिसते रहेगी, पिटते रहेगी, लेकिन नया हम किस्म के प्रजाति को विकसित नहीं कर सकते हैं। यदि नई प्रजाति को विकसित करना होगा तो हमको पर परागण कराना पड़ेगा, ठीक है। और आज जितने भी संकर नस्ल का बीज है, हाइब्रिड बीज है, सब पर परागण की सहायता से ही बनाया गया है। यदि पर परागण की प्रक्रिया नहीं होती तो आज हम संकर नस्ल के बीज यानी हाइब्रिड नहीं बना पाते और उत्पादन पहले जितना कम होती थी उतना ही कम होती। आज तो उत्पादन बढ़ गया है। सोचिए समझिए, जनसंख्या बढ़ रहा है लेकिन लोगों की संख्या उतना ही, सॉरी, जनसंख्या बढ़ रहा है लेकिन खेत तो उतना ही ना है। पहले से कम ही खेत हो, खेती हो रहा है लेकिन अधिक खेती नहीं हो रहा है, फिर भी सबका भरण पोषण चल रहा है। सब संकर नस्ल के बीज का देन है। पहले कट्ठा में बहुत कम कम अनाज होता था, अब तो कट्ठा में क्विंटल क्विंटल अनाज होता है। इस तरह संकर नस्ल के आ जाने से फसल की पैदावार में, फसल के उत्पादन में काफ़ी वृद्धि हुई है। इसलिए यदि हम नई प्रजाति को विकसित कर, करना चाहते हैं तो हमें पर परागण करना होगा। तो इस वीडियो के बाद हम पर परागण का पॉइंट लाएंगे। यदि आप देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए कि सर जल्दी पर परागण का वीडियो लाइए, हम ज़रूर आपके लिए लाएंगे, बहुत जल्दी ही लाएंगे, ठीक है। तो आप वीडियो देखिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा, अपने स्टेटस में लगाइए, ठीक है। फेसबुक पेज पे यदि आप हमको देखेंगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हम अधिक अधिक मोटिवेट हों और आवश्यकता से अधिक कार्य करें।
तीसरा पॉइंट है, यह आसान विधि है। स्वपरागण जो है आसान विधि है। इस तरह हमने स्वपरागण का तीन गो लाभ पढ़ा कि इनको परागण के लिए दूसरे पौधों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता है। दूसरा में पढ़े हम, इससे एक समान प्रजाति ही उत्पन्न होती है। और तीसरा में पढ़े यह आसान विधि है। अब इस तरह हम स्वपरागण की हानियाँ देखेंगे। तो हानियाँ में पहला है, इससे उत्पन्न बीज उत्तम श्रेणी के नहीं होते हैं, क्योंकि जो वैरायटी होगा वही वैरायटी ही आएगा, नया वैरायटी नहीं बनेगा, हमने अभी आपको बताया। दूसरा है, इनमें रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होता है, मतलब स्वपरागण से जो उत्पन्न होते हैं पौधे, उन पौधों में इम्यूनिटी जो सिस्टम होता है बहुत ही वीक होता है, रोगों से लड़ने की क्षमता बहुत वीक होती है। छो-, छोटी मोटी बीमारी होती है तो पौधा फलना फूलना बंद कर देता है। तीसरा है, ऐसे बीज जल्दी नहीं पकते हैं। याद रखना है, स्वपरागण नामक प्रक्रिया से जो बीज उत्पन्न होते हैं वह बीज जो होते हैं जल्दी पकते नहीं हैं, बहुत समय लगता है। और संकर नस्ल का जो बीज बो-, बोइएगा वो, वो अढ़ाई पौने तीन महीने में हो जाएगा, लेकिन स्वपरागण से जो बीज बोइएगा वो जो पौधा होगा लगभग साढ़े तीन चार महीने में हो जाएगा, तब जाकर फसल तैयार होगी। चौथा है, इससे नई प्रजाति विकसित नहीं हो सकती है। नई प्रजाति विकसित करने के लिए हमें पर परागण कराना पड़ेगा पौधों में। तो ठीक है, इस तरह हम आगे लाएंगे आपके लिए दूसरा वीडियो पर परागण का। यदि ऐसे ही आप हम हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, सब सब्सक्राइब कीजिएगा, तो हम आपके लिए हमेशा वीडियो लाते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।